योग के बारे में मैं हमेशा ये सवाल पूछता हूँ और मुझे लगता है कि ये आसन और ये मेरा दृष्टिकोन है हो सकता है ये बिल्कुल गलत हो लेकिन मुझे लगता है कि दूसरे जानवरों से सीखना बहुत जादा लालज की बात है कि सांप ऐसा क्यों कर रहे है लोग किताबे लिख रहे हैं जो कहती हैं कि योग कालिफोर्निया में शुरू हुआ और मेडोना इसकी पहली साधक थी योग के शुरुआ पंदरा हजार साल पहले हुई थी जब आदी योगी ने अपने पहले साथ शिश्यों को योग सिखाया था जिने आज सब तरिशी के रूप में जाना जाता है उन्होंने जो योग सिखाया वो कोई शारेरिक वे आयाम नहीं है और नहीं वो जानवरों के बारे में हैं वो जो है उसके अनुसार लोग उसे नाम देते हैं अब आप इस मुद्रा में आएं ये क्या है? इसे कोई नाम दीजिए. क्या? ये नाव की तरह दिखता है. हम इसे नाव मुद्रा या नौकासन कहते हैं. इसका जानवरों से कोई लेना देना नहीं है. अब आप इस तरह बैठते हैं मुझे आप किसी चीज की तरह दिखते हैं और मैं वैसा कहूँगा क्योंकि वरना नाम कैसे दिया जाए यह सिर्फ नाम रखने की सुविधा है हाँ, इसका जानवरों से कोई लेना देना नहीं है हाँ, नहीं पता नहीं, पता हैं, मुझे लगता है कि नहीं, मुझे योग के बारे में बहुत कम जानकारी है, तो वही कारण है कि ये एक बहुत ही बचकाना सवाल है, लेकिन मुझे लगा… अगर आप इसे बस सही तरीके से थाम कर रखना सीख चाते हैं, तो आप पूरे ब्रहमांड को डाउनलोड कर सकते हैं, इसी आधार पर काशी का निर्मान हुआ है, एक विशाल मानव शरीर, एक शांदार मानव शरीर बनाना जो जिसमें भौतिक्ता को अपने साथ ढोने की अधाना हो, ताकि वो हर समय चालू रहे और वो पूरी प्रक्रिया को डाउनलोड कर सके, यही वो असाधारन प्रयास है, जो उन्होंने काशी में किया, एक व्यक्ति ऐसा कर सकता है, लेकिन कई लोगों के लिए ऐसा कर पाना, एक अलग खेल है, तो आपका मतलब है कि अगर आप काशी का सैटलाइट व्यू देखें, तो यह एक तरह के यंत्र या वैसा कुछ लगेगा, निश्चत रूप से, यहां तक कि अगर आप होट एर बलून या हेलिकॉप्टर में उपर जाते हैं, तो आप यंत्र का रूप देख सकते हैं, यह बहुत एक पहलू है, लेकि आप इसे एक सीमा से आगे रहस्यमय नहीं बनाते हैं, और पता है मुझे आपकी यही बात खासकर पसंद है, क्योंकि मुझे रगता है कि धर्म और आध्यात्म की दुनिया में आप, चुकि बहुत सारी परते हैं, जो आप… जो को रहस्यमय लगता है, उसे आप इस तरह से नीचे लाते हैं, कि लोग उसे समझ सकें, यही आपका काम है, जो उनके पास है, उसे छीन लेना नहीं, वो राजनितिक का काम है। जो मन में आता है, दूसरी बात यह है कि यह मुक्ष क्या है, यह मुक्ति क्या है, क्या यह जीवन के खिलाफ नहीं है, पुनर जन्म, हर चीज, क्या ऐसा नहीं है कि हम रित्यू का बहुत ज्यादा महिमा मंदन कर रहे हैं। और काशी में अंतिम रित्यू, जो मुक्ति है, इसका मतलब है कि हम जीवन के खिलाफ हैं। हमें लगता है कि पुनर जन्म, हुनाय का भिशाप है। ये वो सवाल है, जो मैं आपसे पूछना चाहता था। क्या आपको अपना स्कूल अच्छा लगा? हाँ, मुझे अच्छा लगा। आपके स्कूली पढ़ाई, आपको इसमें मज़ा है? लेकिन क्या आप कॉलेज जाने के लिए बहुत उत्सुक थे? तो जब आप दसवी पार करके निकलें, दसवी या बारवी कक्षा में मान लीजे कि हमने आपको फिर से किंडर गाटन में दाखिल कर दिया, क्योंकि आपको वो बहुत अच्छा लगा था, क्या आप इसे पसंद करेंगे? हाँ, मुझे ऐसा लगता है. या आप कॉलेज जाना चाहेंगे? मैंने उस समय ऐसा नहीं सोचा था, बात बस इतनी है कि ये स्वाभाविक है कि आप अगले चरण में जाते हैं, है ना? तो यदि आपने इस जीवन को पर्याप्त देख लिया है, तो आप अगले चरण में जाना चाहते हैं, आप वही चीज फिर से नहीं करना चाहते, उसमें क्या गलत है? हाँ, लेकिन कोई मुक्ष के बारे में जो कहता है, तो मैंने जो सुना है, हो सकता है कि वो अधूरा ग्यान हो, लेकिन सचा ही ये है, कि आपका पुना जन्मन नहीं होगा, आप जाएंगे, अगर ऐसा है तो क्यों? ऐसा क्यों है? देखिए, आप फिर से किंडर गार्टन नहीं जाना चाहते, इसमें गलत क्या है? लेकिन फिर हम ऐसा क्यों कहते हैं कि चीटी के रूप में जन्म लेना और मनिश्व के रूप में जन्म लेना दो अलग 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 अठी है। ताकि आपको ये समझाये जा सके कि हर जीवन का अपना स्थान है और यहां कोई भी जीवन स्रिष्टी करता के हाथ के सक्री रूप से शामिल हुए बिना घटिक नहीं होता। अगर आप चीटी को ध्यान से देखें तो वो इंजिनियरिंग, यांत्रिकी और स्रिजन का एक शांदार नमूना है। तो स्रिष्टी करता के हाथ के बिना ये सब नहीं हो सकता। यही कारण है कि इस संस्कृती में हमने आपको बताया कि अगर आप पेड को देखते हैं तो आप प्रणाम करें, अगर आप पत्थर को देखते हैं तो आप प्रणाम करें, अगर आप गाय को देखते हैं तो आप यही चीज़ करते हैं, अगर आप पुरोष, महिला या बच्चे को देखते हैं, तो भी आप यही करते हैं, क्योंकि आप जानते हैं कि हर चीज़ जो यहां है, उसमें इश्वर का हाथ है, कोई भी परमानू उसमें स्रिष्टी के स्त्रोत के धड़के बिना काम नहीं कर सकता, आपने खुद के लिए, क्या ये शरीर बहार से बनाया है, क्या आपने इसे बहार से उधार लिया है, या ये आपके भीतर से बनाया है, आपने इसे बहार से भुजन दिया, लेकिन केले को इंसान बनाना आपके भीतर से हुआ है, है ना, आपने खुद, तो इसमें बुद्धी मत्ता और काबिलियत है, जो इसमें मौजूद स्रिष्टी का स्रोत है, तो अब पहली चीज उसको स्वीकार करना, तो यही कारण है कि इस देश में सभी तरह के भागवान, हर चीज दिव्य है, मनुष्य होने की संभावना ये है कि आपको इसका साक्षातकार हो सकता है, हाँ, लेकिन ये तथ्य की काशी का बहुत महत्व है, इस शहर का क्या महत्व है? ये अनुष्ठान मृत्यू का महीमा मंदन नहीं है, ये कोई उत्सम नहीं है, ये एक वैग्यानिक प्रक्रिया है, मुंबई शहर में होने के कारण आपको शायद ना पता हो, पर आप गाओं में लोगों से पूछें, या अंतियेश्टी करता का बिजनिस चलाएं, तो आप आपको पता होगा, एक मृत शरीर के 11-12 दिन तक नाखून और बाल बढ़ते रहते हैं, ये जीवन की सचाई है, तो क्योंकि जब आप अप अपनी मा के गर्ब में बनें, तो आप एक जटके में अचानक नहीं बनें, ये धीरे-धीरे हुआ, समाई के साथ, इसी तरह जब शरीर को छोड़ता है, तो ये धीरे-धीरे होता है, कोई व्यक्ती असल में मृत हो सकता है, वो वास्तव में मरा हुआ हो सकता है, लेकिन फिर भी प्रान ने उसके सिस्टम को नहीं छोड़ा है, फिर भी वो वहाँ है, इसका उप्योग करने के भी कई तरीके हैं, और सबसे बढ़ कर जब तक प्राण शरीर में हैं तब तक शरीर छोड़ने वाला व्यक्ति ब्रामित रहता है देखे बाहर से देखने पर हमें लगता है कि वो मर चुका है जहां तक उसका सवाल है वो शरीर से बाहर फिसल गया है जब मैं शरीर से बाहर फिसलना कहता हूँ तो चलिए इसके लिए एक सही संदर्ब रखते हैं जब आप पैदा हुए थे तो आपका शरीर जरा सा था अब यह इतना बड़ा हो गया कैसे? आपने इसे बाहर से इकठा किया ये बस धर्ती का एक टुकड़ा है आपने जो खाना खाया उससे आपने जो इकठा किया है आप जो इकठा करते हैं वो आपका हो सकता है अभी के लिए आप इसे अपना होने का दावा कर सकते हैं लेकिन ये आप नहीं हो सकते हैं है ना? क्या ये आप हो सकते हैं? फिर मैं क्या हूँ? हम उस पर आएंगे, अभी मत कूदिये आप जो कुछ भी इकठा करते हैं वो ज्यादा से ज्यादा आपका हो सकता है वो आप नहीं हो सकते, है ना मैं एक अपड़े जमा करता हूँ और कुछ समय बाद अगर मैं कहूँ ये मैं हूँ तो ये पागलपन है, है ना लोगों के साथ यही हुआ है वो इस शरीर को एकठा करते हैं और सोचते हैं कि वो ये शरीर है तो ये पागलपन फैल गया है चूंकि अधिकतर लोग यही कहते हैं और हम लोग तांतरिक सिस्टम का पालन कर रहे हैं जो भी भहुमत कहता है, वो सही है, लेकिन वो बेवकूफी है, आप जानते हैं कि आपने इसे एकठा किया है, आप जो एकठा करते हैं, वो आप नहीं हो सकते, ये पागलपन से कम नहीं है, चूँकि हर कोई एकी दशा में हैं, हम सोचते हैं कि ये ठीक है, लेकिन जो ठीक नह तो सारी मानवी पीडा और भ्राम और जीवन की समझ की कमी का आधार ये एक बात है, कि आप ये नहीं समझते कि आप अपने जीवन के हर पल में नश्वर हैं, तो यहाँ दाहस संसकार का सार्वजनिक प्रदर्शन करने का कारण है, कि आपको पता चले कि आप नश्वर हैं, और आप समझें कि आप नश्वर हैं, जब आपका समय पूरा हो जाता है, तो आप काशी आते हैं खुद कुम्रित्यों के लिए तैयार करने, तो यह नश्वरता ही एक मात्र चीज है, जो आपको सोचने के लिए प्रेरित करती है, कि इससे परे क्या है, अगर आप अमर होते, तो आप कुछ भी नहीं सोचते, आपके जीवन का कोई मतलब नहीं होता, है ना, सिर्फ इसलिए क्योंकि यह खत्म होने वाला है, और जो खत्म होने वाला है, वो सिर्फ वही है जो आपने इकठा किया है, ये शरीर कर्ज है जो आपने इस धर्ती से लिया है आप धर्ती से कर्ज लेते हैं जब चुकाने का समय आता है तो ज्यादातर लोगों ने इससे कुछ नहीं बनाया सिर्फ अपने दिमाग में बकवास सोचने के अलावा मनोवैग्यानिक हकीकतें चाहे वो कितनी भी बड़ी क्यों नहीं हो वो एक पल में ढह जाएंगी जब मृत्यू का पल आएगा तो आपने जो सोचा महसूस किया आपके विचार भावनाय कुछ भी माइने नहीं रखेंगी अस्तित्व के दृष्टी से आपने ये प्राणी के साथ क्या किया बस वही माइने रखता है आज समाज में वो आयाम काफी हद तक बहुत ज़्यादा पश्चिमी प्रभाव की वज़े से खत्म हो चुका है मृत्यू वास्तव में क्या है क्या ये शरीर का क्षय है ये शरीर का मरना मृत्यू है एक तरफ मेरा शरीर मर रहा है दूसरी तरफ मेरा मेरे विचार मेरे दृष्टी कौन ऐसी चीज बन रहे हैं जिनने दुनिया कले लगा लेती है और ये मेरे बिना जीते हैं तो ये क्या है क्या आप इसे मृत्यू कहेंगे आप मृत्यू को किस रूप से परिभाशत करेंगे क्या आप कभी मरे हैं आपने जो कविताएं लिखी हैं उसके लिए ठीक है क्या आप वागई कभी मरे हैं क्या आप मर कर वापस आये हैं नहीं अपने अनुभव में नहीं है ना क्या आपने कभी किसी ऐसे व्यक्ति को देखा है, जो मर कर वापस आया हो? मैंने किसी को नहीं देखा. क्या आपने कभी किसी मृत्व्यक्ति को देखा है? मुझे ऐसा नहीं लगता. मृत्यू जैसी कोई चीज नहीं होती बस जीवन, जीवन और जीवन होता है जो एक आयाम से दूसरे आयाम में जा रहा है तो जब लोग अज्ञानी होते हैं और जीवन के बारे में उनकी दृष्टी और जीवन के उनकी धार्णा अस्तित्व की भौतिक प्रकृती तक ही सीमित होती है सिर्फ तभी वो जीवन और मृत्यू के बारे में सोचेंगे वरना ये सिर्फ जीवन और जीवन ही है बढ़िया बढ़िया तो आप कह रहा हैं कि ये मृत्यू का अस्तित्व नहीं है मेरी बात पर यकीन मत कीजिए मैं बस आपसे कह रहा हूँ की नहीं मैं आपकी बात समझता हूँ जो सत्य नहीं है उसे हटा दें सत्य के बारे में बात ना करें नहीं लेकिन अगर आप फिलोसफी को भूल जाएं और आप वो देखें जो आप देखते हैं वो ये है कि एक व्यक्ति था जिससे आप छू सकते थे और महसूस कर सकते थे नहीं एक शरीर था जिससे आप छू सकते थे और महसूस कर सकते थे कई बार आप प्राणी को छूने की बेतावी से कोशिश करते हैं लेकिन आपने कभी नहीं छुआ ज्यादा से ज्यादा आप उनके शरीर को छूते हैं आप उनके विचारों को छूते हैं आप उनकी भावनाओं को छूते हैं लेकिन आप उन्हें छूने की कोशिश करते हैं लेकिन आपने कभी नहीं छुआ लेकिन जब वे नहीं होते तो आप उनके अनुपस्थिती को महसूस करते हैं क्योंकि शरीर गायब है, मन गायब है, बाचीत गायब है भावनाएं गायब है आपको इसकी कमी खल रही है, आपको प्राणी की कमी बिल्कुल नहीं खल रही है कमी खलना एक मनोवैग्यानिक प्रक्रिया है, है न? क्या ये एक शारेरिक प्रक्रिया भी नहीं है? हाँ, शारेरिक और मनोवैग्यानिक आपकी माँ जो आपको खाना खिलाती थी, आपको गले लगाती थी, अब ऐसा नहीं होता देखिए बहुत एक रूप से हम चीजों को बहुत आसानी से बदल सकते हैं ये मनोवैज्ञानिक और भावनात्मक चीजे हैं जिने उस व्यक्ति की मनोवैज्ञानिक संरचना के अनोखेपन के कारण नहीं बदल सकते और उन दो लोगों के बीच भावनात्मक संबंध का अनोखापन यही वो चीज है जिसे बदल नहीं सकते भावतिक्ता को आसानी से बदला जा सकता है, है न? सद्गुरू मैं आपसे पूछना चाहता था कि मनुश्य को मृत्यू से इतना डर क्यूं लगता है? ऐसा क्या है? जो हमें मृत्यू के प्रती इतना असुविदाचनक और असहज महसूस कराता है देखिए लोगों को विचलित करने वाली चीज मृत्यू नहीं है अभी हम मनी करनिका के सामने हैं उसके ठीक बगल में काल भहरव मंदिर है आप जो देख रहे हैं वो काल भहरव मंदिर है भहरव वो हैं जो आपको डर से परे ले जाते हैं काल भहरव समय का डर है ये समय का डर है, ये मृत्यू का डर नहीं है असल में दक्षन भारती भाशाओं में बृत्यू के लिए यही शब्दावली इस्तिमाल की जाती है सभी दक्षन भारती भाषाओं में कहा जाता है उसका समय समाप्त हो गया है तो डर हमेशा समय को लेकर होता है समय ही डर का अधार है अगर आपके पास असीमित समय होता तो कोई बात नहीं होती, है न? समय खत्म हो रहा है अगर कुछ होता है तो समय एक समस्चा है अगर कुछ नहीं होता तो समय एक समस्चा है तो मृत्यू का मतलब है कि आपका समय पूरा हो गया है तो यह एक सीमित समय है जिसे आप जीवन कहते है और आपको पता है, अगर आप उस सवधी के भीतर कुछ खास चीजें नहीं करते, तो आप, आप कई मायनों में अत्रिप्त रह जाएंगे तो जो लोग बहुत संतुष्टी पूर्ण जीवन जीते हैं, आप देखेंगे कि जब जाने का समय आएगा, तो वो उन लोगों की तुलना में बहुत अधिक शालीनता से प्रस्थान करेंगे, जिन्होंने संपूर्ण जीवन नहीं जिया है अगर उनका अनुभव बड़ा है, उन्होंने खुशी से जीवन बिताया, अगर जीवन के प्रती बड़े पर्मानंद की भावना थी, तो ऐसे लोग सहजता से मरेंगे दरअसल ये वो लोग हैं, जिन्हें जाने के लिए उत्सुक नहीं होना चाहिए, है ना, जिन लोगों का जीवन बुरा रहा है, उन्हें जाने की इच्छा होनी चाहिए, लेकिन ये सच नहीं है तो ये बेचानी और डर कुछ और नहीं, बलकि ये सच्चाई है कि समय नहीं है हाँ, इसीलिए काल भैरव अगर आप समय के डर से मुक्त हैं, तो आप पूरी तरह डर से ही मुक्त हैं काल को काला इसलिए भी माना जाता है, क्योंकि आप नहीं देख पाते कि आगे क्या होने वाला है ये पूरी तरह से अंधकार मैं है समय आने वाले कल को छिपा लेता है है न?